5G की काफी चर्चा अभी देश भर में हो रही है और सभी के मन में ये सवाल है कि 5G को देश में कब लॉंच किया जाएगा अभी फिलहाल टेलिकॉम कंपनियों को इसके ट्राइल के लिए ही इजाज़त दी गई है इसके लिए उन्हें स्पेक्ट्रम उपलब्द करवा दिया गया है इसकी उपलब्दता पर एक नई रिपोर्ट आई है रिपोर्ट में बताया गया है कि देश में 5G कब उपलब्द होगा दा हिंदू बिजनस लाइन की एक रिपोर्ट के अनुसार इस मामले के जानकार सरकारी अधिकारी की माने तो 5G जल्द भारत में लॉंच होने वाला है इसमें अब ज्यादा टाइम नहीं है रिपोर्ट के अनुसार भारत में 5G को 75-70 दिवस के अवसर पर लॉंच किया जा सकता है यानि भारत में 5G 15 अगस 2022 को आ सकता है 5G टेकनोलोजी को अगले साल अगस में स्टार्ट किया जा सकता है दा हिंदू बिजनस लाइन को मिली जानकारी के अनुसार 15 अगस 2022 को प्रधान मंत्री इसे अफिशली लॉंच कर सकते हैं इसमें सबसे बड़ा सर्प्राइज ये देखने को मिलेगा कि सौफ्ट्वेयर और हार्डवेयर में कई भारती टेकनोलोजी का काफी ज्यादा यूज किया जाएगा रिपोर्ट में ये भी कहा गया है कि कई बड़ी कंपनी जैसे एरिकसिन, नौकिया, सैमसंग और कॉलकुम भारत में 5G हार्डवेयर पर काम कर रही है हुआई और जीटी के बारे में जब पूछा गया तो सरकारी अधिकारी ने बताया कि कई दूसरी कंपनिया दुनिया के लिए 5G टेकनोलोजी पर काम कर रही हैं इससे कई लोकल प्लेयर्स भी केपिबल हैं देश और दुनिया की हर अपडेट पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें